तो भाइयो आज हमारे पास मारुत्य सुजूगी की तरफ से मारुत्य सुजूगी इन्विक्टो एंड इस वीडियो में इस कार का कम्प्ली डीटेल रिव्यू करने वाले हैं कार के फीचर्स के बारे में बात करेंगे कार के क्या क्या प्राइज रखे गया हैं कार के कैसे तक बाकि ये पर्टिकल मॉडल है इंविक्टो का एलफा प्लस वेरियंट जो के साथ अवेलेबल है बाकि बात करूं इसकार के इंजन के बाहरे में तो इसकार के अंदर मिलता है टू लिटर का फोर्ट सिलेंडर हाइब्रेड इंजन जो कि एलेक्ट्रिक प्लस पेट्रॉल प इसकार का माइलेज काफी तकड़ा निकल कर आता है जो कि 24-25 केमपेल के सम्टिंग जो है इसका माइलेज निकल कर आता है बाकि ये मारूती सुजरी कंपणी की सबसे बड़ी गाड़ी रहने वाली है लैंट में देखा जाए तो 4755 mm की इसकी लैंट रहने वाली है बाकि 2850 mm इसका वील पेस है जिसकी वरे से अंदर की साइड अच्छा खासा इस पेस भी मिल जाता है ये कार अपने आप में काफे ज्यादा तकड़ी लक्जरी कार है अपने आप में गाड़ी के अंदर सभी फीचर से लेके बिल्ड गॉलिटी से लेके इंजन स्पैसिफिकिशन तक स में लिए भी बात कर लेते हैं कार के फ्रंट लुक के बारे में तो हमें एक पर आपको फ्रंट की इसनिमर कार कार कर मिल जाती है यहां पर यांपर ये यहां पर भी एंड नीचे की साइड में प्यानो ब्लैक की फिनिशिंग के साथ यह रेडियेटर ग्रिल भी दी गई है जो कि यहां तो फॉला होते हैं देखने को मिल जाती है हनी कॉमी स्टाइल में चार पार्किंग सेंसर भी दिये गया है फ्रेंट की साइड में कोई भी बड़ा साइड की तरफ में आपको डार क्लर की क्लाइडिंग मिल जाती हैं डामेंड कट अलॉइवील हैं सतरा इंच के लोगों मिल जाता है डिजाइन एकदम नया रहने वाला है कंप्लेटी फ्रेश एकदम फील आती है और वार्वेम के उपर आपको कैमरा मिल जाता है ब इसके कंप्लेटी एलेक्टरिकल एडिस्टेबल विद आटो फोल्डिंग के साथ मिलता है इंटीर एकदम इसका लगजरी रहने वाला है अब इस प्राइज रेंज पर आने वाली सबसे ज्यादा लगजरी कार आप इसे कह सकते हैं यहां पर आपको बड़ी सी पैनोरोमिक स सब्सक्राइब लगजरी कार रहने वाली अपने आप में और अभी बात करते हैं रेयर लुक के बारे में तो रेयर की साइड में आते ही सबसे पहले यहां पर आपको यहां पर मिल जाता है completely इसको बटन प्रेस करके इजिली ओपन कर सकते हैं उन्द कैमरा भी यहां पर दिया गया है एंड इस वाली सीट को फोल्ड करके अच्छा खासा स्पेस भी ले सकते हैं और काफी जाते स्पीशियस कार बन जाती है यह पूरा बैड काइंड ओफ यह बन जाता है जो कि दिखने में एक तुम भड़िया लगता है और अच्छा खासा समान आ जाता है लैम्प यहाँ पर मिल जाते हैं हेलोजन के अंदर कुकु अगेरा प्रॉपर दिये गए यहाँ पर इसको बंद कर लेते हैं बात करते हैं कार के इंटीरियर के बारे में तो यह पूरा जो है इस तरीक्के से बंद हो जाता है एलेक्ट्रोनिक टेल गेर बटन के थूरू यह पूरा बंद हो जाता है जिसके वरे से कोई भी दिक्कत नहीं आती है बाई भी में ली बात कर लेते हैं गाड़ी के इंटीरियर के बारे में चाभी कुछ इस तरीक्के की आती है इसकी सुजवी का लोगो आपर लॉग अन लॉग एंड बूट एक्सिस का बटन मिल जाता है अब इसको ऑपन करता हूं मैं तो कुछ इस तरीक्के का है इसका इसको दिकने में का ज्खने में लगती है में लगती है मैगमें और बॉटर मिल जाते हैं सिकटर की कौटि का फ अब बीदействर के रेंट का हüट टैकोमेटर कुछ तरीक्के का है किविए और हैं completely इस कार में इस तरीक्य काता है एंड बीच की साइड आपको डिजटल में मिल जाती है completely हाँ पर आपको 200 की मैक्सिम स्पीड के साथ स्पीडो मेंटर शो हो रहा है एनलोग में यह आपको इसके साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं अपर आपको सब्सक्राइब कर सकते हैं इसको इन वाला कर ने सब्सक्राइब कुश। यहां पर आपको सभी टाप की कनेक्टिविटी फीचर मिल जाता है ब्लुटूथ के तुरू आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं और अपल कार पर आपको वायलेस कनेक्टिविटी के साथ मिल जाता है और इसका IRVM काफी बढ़िया रहने वाला है जो कि ऑटो डिमिनिशिंग मोड के यहां पर आपको अच्छा का सा हेड रूम मिल जाता है मेरी हाइट के साब से मेरी हाइट है 510 के सम्थिक 5.9 के सम्थिक अप अंदाजा लगा ही सकते हैं कि आपकी अगर हाइट थोड़ी जाता है इवन 6 फूट तक भी आप इसके अंदर बैठ सकते हैं इसलिए इवन अगर आप 200 किलिमेटर तक की भी रेंज अगर कवर कर रहे हैं तो कमफरटेबली आप उसे कवर अप कर सकते हैं और कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है लॉंग राइट पर भी बाकी अंदर थाई सपोर्ट अच्छा का सा मिल जाता है नीरों वगर आप अपने हिसाब से अ यह कंप्लीडी आपको इसकी क्वालिटी थोड़ी मेजरमेंट लग सकती है पूरी गाडी का 3 डिग्री व्यू आपको यहां पर मिल जाता है बाकी आटोमेटिक ट्रांश्मिशन के साथ आती है बाकी एलेक्ट्रोनिक पार्किंग ब्रेक मिल जाता है विद आटो होल्ट के स है यहां से को अन भी बी कर सजते हैं सीट फिक एंदर वाले फैन को और ही चोटी से मिल जाता है तो हुआ उधक्यायाकर यहां पर मिल जाता है पार या पर मिल जाती है अ स्पीकर पॉलिटी काफी भडी है उसको बढ़ल पर प्नेश केyon हैं स्थूट बागी सेवत्टिガ मिल यानि कि पिलर्स वाले एर बैक्स भी यहां पर मिल जाते हैं अभी बात करते हैं रेर साइड के बारे में पिछे के साइड में आते हैं तो यहां पर आपको सबसे पहले Captain Seed के options मिल जाता है और यहाँ पर कोभी ventilator seat के option नहीं मिलते है बस height environment के साथ मिल जाता है soft touch material मिल जाता है golden finishing kind of मिल जाती है power window के control यहाँ पर है and sun shades आपको यहाँ पर मिल जाते है जो कि आप यहाँ से इसको control कर सकते है यहाँ से इसको लगा सकते है काफी बढ़िया राहत वाला फीचर है गर्मी के टाइम पर आजकल तो बाटल होल्डर्स वगएरा स्पीकर वगएरा सभी कुछ प्रॉपर मिल जाते हैं सीट के अंदर आपको आमरेस्ट मिल जाती है एंड यहां पर आपको यह कप होल्डर्स मिल जाते हैं तो बाइं यहां पर आपको इस इवेंट दिये गए हैं फॉर्टिनर की तरह आप बीच में नहीं है क्योंकि यहां पर आपको मिल जाती है बड़ी जन रूफ जो कि फॉर्टिनर में अभी तक भी मिसिंग है ambient light मिल जाती है जो कि इस car के इंटीर को और भी जाता प्रीमियम बनाती है handles के उपर आपको यह 2kg के hook के मिल जाता है and even पिछे की side भी यहाँ पर आपको इस event दिये गए है handles के साथ and rear side यह comfort भी अच्छा कासा रहने वाला है यहाँ पर आपको अच्छा कासा knee room मिल जाता है and leg space अच्छा कासा under thigh support भी अच्छा कासा मिल जाता है and head room मेरे height के साथ से decent enough बच रहा है अगर आपके height 7 foot के according भी है तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है and long rights पर भी यह car एकदम comfortable feel होने वाली है recliner अपने हिसाफ से adjust हो जाता है and पिछे वाली जंगा पर आप देखेंगा तो यहाँ पर थोड़ अंडर thigh support and knee room की कमी जरूर है बट वो भी काफी comfortable है अगर वाँ पर बच्चे बैठेंगे तो कोई बड़ा बैठेगा तो दिक्कत जरूर हो सकती है बाकी AC को आप यहाँ से control कर सकते है जैसे कि मैं आपको बताया dual zone में automated climate control मिल जाता है यहाँ पर आपको इंडिकेशन शो हो जाती है बाकी AC vent जो हैं यहाँ पर है जैसे कि मैं आपको बताया तो यहाँ से इसकी हवाय की पूरोप पर नीचे की साइड आपको charging socket मिल जाते है दो charging socket मिल जाते है दो नहीं आपको type C में रहने वाले है बाकी बीच की साइड जो हम पर बिल्कुल ना के बराबर है बिल्कुल flat area है यहाँ पर दिये दिये गया है जो कि काफी बढ़िया बात है इस वीडियो में ने सभी डिटेल्स कवर करनी कोच की है अगर आपको कुछ भी जानना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं बाकी काईद आशी इंफॉर्मेटी वीडियो मैं लात रहता हूं तो मेक शूर आप चैनल से कनेक्टिव दियेगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजेगा तो मिलते हैं अगरी वीडियो में तब तक के लिए जय हैं